Welcome to ETERNAL STUDY। आज है 27 अगस्त 2020 और 27 अगस्त 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पूरा वीडियो आप एंड तक जरूर देखें और वीडियो के एंड में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना होगा। साथ ही साथ अगर इस क्वेश्चन का पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डाल दूंगा, आप वहां से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए और वहां से डेली जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनते हैं उनके पीडीएफ आप ले सकते हैं। इंस्टाग्राम का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इंस्टाग्राम पे डेली वहाँ पे मैं स्टैटिक और Current Affairs का रिवीजन पर्पज से क्विज डालता हूँ, तो आप जाके वहाँ से एक क्विज अटैम्प्ट कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा उससे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कल का जो क्वेश्चन पूछा था मैंने उसका आंसर किन किन लोगों ने किया था पहले वो उनकी बातें कर लेते हैं। आशिका गुप्ता, अभिषेक श्रीवास्तव, जया मिश्रा, निखिल राज। ठीक है, जया मिश्रा परसों के क्वेश्चन में मैंने बताया था, काफ़ी अच्छा डिटेल इन्होंने किया था। कल का जो क्वेश्चन था शायद उसमें कुछ इन्होंने गड़बड़ी कर दी, लेकिन डिटेल किया था। तो ये चीज़ें चाहिए, इससे मुझे कोई फ़ायदा नहीं है, इससे फ़ायदा आप ही को होने वाला है। जितने भी, जितना डिटेल आप जानिएगा उतना आपको फ़ायदा होगा। जितना भी लिख सकते हैं आप कमेंट भर दीजिए, कोई मतलब नहीं है, आप बस लिखिए क्योंकि ये आपके लिए है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को मैं एक बार डिटेल कर देता हूँ। गुयाना के नए प्रधानमंत्री जो नियुक्त हुए हैं वो हैं मोसेस नगमुतो। मोसेस नगमुतो। अच्छा, ये तो प्रधानमंत्री हैं, प्रेसिडेंट कौन है? तो इरफान अली। अच्छा, ये जो है चंद्रिका प्रसाद संतोखी, ये सूरीनाम के प्रेसिडेंट नियुक्त हैं, ये भारतीय मूल के हैं, तो इसलिए मैंने जानबूझ के डाला क्योंकि ये इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। अच्छा, गुयाना इसके कैपिटल का है तो जॉर्ज टाउन, इसकी करेंसी है गुयानीस डॉलर। चलते हैं आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला question, my I F mobile app किसने लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन है इंडियन एयरफोर्स, यानी कि भारतीय वायुसेना ने my I F mobile app यानी कि my Indian air force mobile app launch किया है इंडियन एयरफोर्स ने। अच्छा, ये मोबाइल ऐप इसका पर्पस क्या है? तो इसका पर्पस ये है कि जितने भी करियर हैं आपको एयरफोर्स से रिलेटेड उसके बारे में जानकारी देना, आपको गाइड करना, इसमें जितने करियर बनते हैं भविष्य में उनके बारे में ये ऐप आपको डिटेल करेगा। अच्छा, बाकी के ऑप्शन को डिटेल करते हैं और इंडियन एयरफोर्स के बारे में थोड़ी सी जानते हैं। इंडियन एयरफोर्स इसकी स्थापना कब हुई थी? 8 अक्टूबर 1932 को। इसके वर्तमान में जो चीफ है यानी कि chief of Indian air force तो कौन है? राकेश कुमार भदौरिया। इंडियन आर्मी इसके वर्तमान में चीफ कौन है? तो मनोज मुकुंद नरवाने। इंडियन नेवी इसके चीफ कौन है? तो करमवीर सिंह। अच्छा, एक क्वेश्चन बनता है तीनों से क्या, तो Indian air force day, Indian army day, Indian navy day ये कब मनाया जाता है? तो सबसे पहले इंडियन एयरफोर्स कब इसकी स्थापना हुई थी? 8 अक्टूबर 1932 को। तो 8 अक्टूबर को हर साल इंडियन एयरफोर्स डे के रूप में मनाया जाता है। इंडियन आर्मी डे 15 जनवरी को, उसके बाद में इंडियन नेवी 4 दिसंबर को।
तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि डेली मॉर्निंग में पाँच बजे एक Current Affairs का वीडियो अपलोड होता है। साथ ही साथ अगर इस क्वेश्चन का अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप आप जाकर वहाँ ज्वाइन कीजिए, आपको टेलीग्राम में आपको डेली मॉर्निंग में ही आपको Current Affairs के जितने भी पीडीएफ हैं वो प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेकंड। हाल ही में दुनिया का पहला तैरता हुआ एप्पल स्टोर किस देश ने खोला जा रहा है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option A Singapore. Apple store यानी कि एप्पल जो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर यानी कि मोबाइल के सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर कंपनी है एप्पल, ये विश्व का पहला तैरता हुआ एप्पल का स्टोर सिंगापुर में खोलेगा। तो बात सिंगापुर की है, तो सिंगापुर की कैपिटल क्या है? तो सिंगापुर सिटी। इसकी करेंसी क्या है? तो सिंगापुरियन डॉलर। इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? तो ली सिंग लुंग। अच्छा, हाल ही में Current Affairs का क्वेश्चन बनता है सिंगापुर से, वो क्या था? तो सिंगापुर में प्रीतम सिंह जो भारतीय मूल के हैं, ये लीडर ऑफ अपोजिशन चुने गए हैं। जैसे कि भारत में है वर्तमान में गुलाम नबी आज़ाद, वैसे ही सिंगापुर का जो पार्लियामेंट है उसमें जो पद है लीडर ऑफ अपोजिशन, उसमें उस पद पे हैं प्रीतम सिंह जो भारतीय मूल के हैं। तो हाल ही में Current Affairs का ये क्वेश्चन बना था, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, आई एक्स यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के नए M D N C O कौन नियुक्त हैं? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी सत्यनारायण गोयल। ठीक है, सत्यनारायण गोयल ये कौन थे? इससे पहले आई एक्स यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज जो कंपनी है उसके नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे। अब इनको interim M D N C O बना दिया गया है। राजीव श्रीवास्तव थे, ये हाल ही में इन्होंने इस्तीफा दिया है और सत्यनारायण गोयल को आई एक्स का as a interim M D N C O नियुक्त किया गया है। इंटरिम, इंटरिम मतलब अगला जब तक पूर्णकालिक M D N C O नियुक्त नहीं हो जाता यानी कि परमानेंट, तब तक ये रहेंगे Satyanarayan Goyal M D N C O के पद पर आई एक्स के। ठीक है, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2012 में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। हाल ही में एक्सिस बैंक ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस का कितना प्रतिशत हिस्सा खरीदा है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन ए सत्रह परसेंट। ठीक है, ऑप्शन सी दिख रहा है आपको एटीन परसेंट, अब तक का टोटल परसेंट हुआ एटी परसेंट, यानी कि एक्सिस बैंक जो है उसने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस का टोटल अब तक अठारह परसेंट, सत्रह परसेंट को इंक्लूड करके अठारह परसेंट उसका हिस्सा यानी कि स्टैक खरीद लिया है। अब इनका जो पार्टनरशिप होगा वो होगा eighty two is to eighteen यानी कि बिरासी अनुपात अठारह, इस रेशियो में इनका अनुपात रहेगा इन्वेस्टमेंट का। अब बात है Axis bank of India. Axis bank of India का हेडक्वार्टर है मुंबई में। इसके वर्तमान में M D N C O कौन है? तो अमिताभ चौधरी। अच्छा, मैक्स लाइफ इंश्योरेंस इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो नई दिल्ली में। इसके वर्तमान में जो M D N C O हैं तो प्रशांत त्रिपाठी हैं।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, आई यू सी ए ए के अनुसार हाल ही में भारत के एस्ट्रोसैट, एस्ट्रोसैट बोल सकते हैं हिंदी में अस्त्रोसत, इंग्लिश में एस्ट्रोसैट सैटेलाइट ने किस गैलेक्सी से यूवी रेज को डिटेक्ट किया है? ऑप्शन है A U D F S O I, I नहीं है वन है, A U D F S O one, ठीक है। ये गैलेक्सी है, तो पहले गैलेक्सी की बात कर लेते हैं। गैलेक्सी क्या होती है? तो हिंदी इसका होता है मंदाकिनी, ठीक है। ये होते क्या हैं? ये अपने आप में एक एटमॉस्फेयर होते हैं। ये गैस के कलेक्शन जो होता है, ठीक है, ये कलेक्शन ऑफ गैस इनको बोल सकते हैं आप, गैस, डस्ट और बिलियन ऑफ स्टार्स। इनके पास क्या होता है? गैस का कलेक्शन, डस्ट, मलबे का, कूड़े का, डिब्रिस जिसको बोलते हैं, और उसके बाद में इनके पास बिलियन ऑफ स्टार, खुद के बिलियन ऑफ स्टार है। इनके पास अपना सोलर सिस्टम भी होता है, साथ ही साथ इनका अपना ग्रेविटेशन फोर्स होता है, गैलेक्सी यानी कि मंदाकिनी का। तो इम्पोर्टेंट एक गैलेक्सी है, भारत का सबसे नज़दीकी जो नज़दीक में गैलेक्सी है वो कौन है? तो एंड्रोमेडा। और सबसे चमकीला गैलेक्सी कौन है? तो साइरिस है। अच्छा, ये जो है A U D F S O one, ये पृथ्वी से कितना 9.3 बिलियन लाइट ईयर की दूरी पर स्थित है पृथ्वी से। अच्छा, लाइट ईयर, लाइट ईयर सबसे पहले ये तो डिस्टेंस का ऐसा ऐसा यूनिट है। तो एक लाइट ईयर में कितने मीटर होते हैं? एक लाइट ईयर में कितने मीटर होते हैं? तो 9.46 into ten to the power fifteen metre. अच्छा, आई यू सी ए ए ये क्या है? तो Indian Union Centre for Astronomy और Astrophysics, Indian Union Centre for Astronomy and Astrophysics, इसका हेडक्वार्टर है पुणे में और इसका डायरेक्टर हैं डॉक्टर सोमाक्चुक चौधरी। अच्छा, ये जो है एस्ट्रोसैट सैटेलाइट जो है ये A U D F S O one इस गैलेक्सी से यूवी रेज डिटेक्ट करने वाला सैटेलाइट है। यूवी रेज यानी कि अल्ट्रावायलेट रेज। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस इंश्योरेंस कंपनी ने Shagun gift and insurance policy को शुरू किया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन है S B I general insurance. तो ये जो है insurance, Shagun gift and insurance, ये जो पॉलिसी है इसमें क्या होगा? तो जितने भी पर्सनल एक्सीडेंट होते हैं, यानी कि खुद का, यदि आप इस पॉलिसी से जुड़ते हैं, ठीक है, तो आपको खुद को लाभ मिलेगा। जैसे आप अगर, आपका अगर एक्सीडेंट होता है तो सबसे पहले आपको पॉलिसी का लाभ मिलेगा। अगर आपका देहांत होता है तो आप जो नॉमिनी बनाएंगे तो उनको उसका लाभ मिलेगा इस पॉलिसी का, इंश्योरेंस पॉलिसी का। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अच्छा, S B I general insurance, इसके एम डी एन सी है वर्तमान में प्रकाश चंद्रा कंदपाई। अगला क्वेश्चन है question number seven, mental calculation world cup में भारत के तरफ से गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय का नाम क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, नीलकंठा भानु प्रकाश, नीलकंठा भानु प्रकाश। अच्छा, ये जो है एम सी डब्ल्यू सी यानी कि मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड कप, इसमें भारत की तरफ से नीलकंठन भानु प्रकाश ने गोल्ड मेडल जीता है। ये कहाँ के हैं? तो ये आंध्र प्रदेश के हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी के ये छात्र हैं। ये मैथमेटिक्स ऑनर्स किया है दिल्ली यूनिवर्सिटी ने, दिल्ली यूनिवर्सिटी से। अच्छा, ऑप्शन बी जो है मोहम्मद अलमीर, ये कहाँ के हैं? तो लेबनान के हैं, जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। इनको कितना मिला है? 102 पॉइंट मिला है। नीलकंठन भानु प्रभाकर को एक सौ सड़सठ पॉइंट मिला है। अस्थिमा पाल, ये यूएई के हैं, इनको ब्रॉन्ज का मिला है, ब्रॉन्ज मेडल, इनको 100 पॉइंट मिला है टोटल। ये जो है आर्यन शुक्ला, इनको टोटल बानवे पॉइंट मिला है। ये जो है नीलकंठा भानु प्रकाश, इन्होंने चार वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं और पचास Limca world book of world record में अपना पचास किताब उसमें जीता है। अच्छा, किस लिए ये चार वर्ल्ड रिकॉर्ड और पचास Limca book of world record, ये किस लिए? तो फास्टेस्ट ह्यूमन कैलकुलेशन विश्व में, उसके लिए इन्होंने अब तक ये जीता है। ये जो वर्ल्ड कप है इसको कौन ऑर्गेनाइज कराता है? तो एम एस ओ ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। इस बार टोटल तेरह देश इसमें पार्टिसिपेट किया था। तेरह देश में से टोटल तीस पार्टिसिपेंट्स थे। इनका एज का जो लिमिट होता है वो संतावन ईयर्स का होता है। अच्छा, एम एस ओ इसको ऑर्गेनाइज कराता है, तो इसमें स्पोर्ट्स इसमें इंक्लूडेड होते हैं, तो टोटल साठ स्पोर्ट्स इसमें इंक्लूडेड होते हैं, इंक्लूडिंग मेंटल कैलकुलेशन, चेस है, स्क्रैम्बल है, सेवेंटी वंडर एक होता है वो भी है। अच्छा, नाइनटीन नाइनटी एट में पहली बार ये आयोजित किया गया था एम एस ओ द्वारा। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट। हाल ही में डीआरडीओ के नए चेयरमैन कौन नियुक्त हुए हैं? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन है जी सतीश रेड्डी। अच्छा, जी सतीश रेड्डी ये तो इससे पहले ही चेयरमैन थे, इनको 18 महीना इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, जी सतीश रेड्डी। बात है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो 1958 में। इसका फुल फॉर्म क्या है? डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इसके अब चेयरमैन पहले भी यही थे जी सतीश रेड्डी, वर्तमान में ये भी नियुक्त हो गए, इनके यानी कि 18 महीने तक इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। डीआरडीओ, इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है, इनका मोटो पूछा जाता है, तो मोटो है वलस्य मूलम विज्ञानम, वलस्य मूलम विज्ञानम, इंग्लिश में बोले तो स्ट्रेंथ ओरिजिन इन साइंस। अच्छा, डीआरडीओ ने हाल ही में भारत ड्रोन विकसित किया था, क्यों किया था? तो एलएसी पे इंडियन आर्मी को प्रोवाइड किया, वहाँ जो बॉर्डर है एलएसी बॉर्डर, उस पर निगरानी करने के लिए वो ड्रोन विकसित किया था। के सिवन इसरो के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, चेयरमैन बोले, एडमिनिस्ट्रेटर बोले, हेड बोले, इसरो के हैं, यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में भारत के किस रेल डिवीजन ने भारतीय रेल का पहला बैगेज सैनिटाइजेशन और रैपिंग मशीन उसको विकसित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option option B, Ahmedabad railway division.
अच्छा, बात है रेलवे की, तो मैंने इंडियन रेलवे के जितने भी जोन हैं, एक तो होता है जोन और एक होता है डिवीज़न, एक होता है सब डिवीज़न। तो रेलवे जोन टोटल अठारह होते हैं, तो उन पर मैंने एक स्पेशल वीडियो बना दिया है। स्टैटिक पोर्शन में जाइए, प्लेलिस्ट में आप सर्च कीजिए और वहाँ से देखिए, डिटेल वीडियो है, ठीक है। तो अठारह जोन वो होते हैं। डिवीज़न कितने होते हैं? तो तिहत्तर पहले थे, पिछले साल पाँच और ऐड हो गए, तो टोटल सेवेंटी एट डिवीज़न है। उनमें से एक बनता है आपको अहमदाबाद रेलवे डिवीज़न। उन्होंने अपने टोटल जितने जोन में कितने अगर रेलवे स्टेशन अगर आते हैं अहमदाबाद रेलवे डिवीज़न में जितने भी रेलवे स्टेशन आते हैं, तो उनमें बैगेज सैनिटाइजेशन और रैपिंग मशीन इसको डिप्लॉय किया जाएगा, यानी कि वहाँ पे लगाया जाएगा। अब आते हैं भारतीय रेलवे की, है ना, भारतीय रेलवे। तो भारतीय रेलवे इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1953 में। अच्छा, भारतीय रेल के यानी कि स्वतंत्र भारत के पहले रेल मिनिस्टर, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो स्वतंत्र भारत के पहले रेल मिनिस्टर हैं जॉन मथाई, और वर्तमान में कौन रेल मिनिस्टर हैं? तो पीयूष गोयल। अच्छा, कार्नोट पुरस्कार पीयूष गोयल को ही हाल ही में दिया गया है। भारतीय रेलवे ने ही हाल में स्वच्छता सप्ताह शुरू किया है, जिसको हरी झंडी किसने दिखाई, यानी कि इनोग्रेट किसने किया है? तो भारत के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी। अच्छा, रेलवे बोर्ड के चेयरमैन कौन है? तो वी के यादव। वर्तमान में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन है वी के यादव। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में पास्कल लिसुबा का निधन हुआ है, वे किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन ए कॉन्गो। पास्कल लिसुबा ये कॉन्गो के फॉर्मर प्रेसिडेंट थे। कॉन्गो जो है नाइनटीन सिक्सटी में आज़ाद हुआ, तो आज़ाद हुआ तो अब ये कॉमनवेल्थ कंट्री के कैटेगरी में शामिल हुआ। अब तक टोटल कितने कॉमनवेल्थ कंट्री हैं? फिफ्टी सेवन। तो नाइनटीन सिक्सटी में ये आज़ाद हुआ यानी कि उन्नीस सौ साठ में। अब ये जो है पास्कल लिसुबा, इन्हों ये जो है नाइनटीन नाइन्टी टू से लेकर नाइनटीन नाइन्टी सेवन तक ये वहाँ के राष्ट्रपति रहे थे। अच्छा, कॉन्गो, कॉन्गो की कैपिटल क्या है? तो कॉन्गो की कैपिटल है ब्रेजावाइल, ब्रेजावाइल, और इसकी करेंसी है क्रोंगोसिस फ्रांस। और इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? तो फेलिक्स सिसेखेडी। कौन है? फेलिक्स सिसेखेडी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, किताब है running towards mystery the adventure of an unconventional life, इस किताब के लेखक कौन है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर option B, A and B both, Tanzeen Priyadarshi और जारा होशमंद, इन दोनों ने मिलकर इस बुक को लिखा है। क्या है बुक का नाम? The running towards mystery the adventure of an unconventional life. अगला क्वेश्चन है question number twelfth, world Gujarati day दो हज़ार बीस ये कब मनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन है 24 अगस्त। अच्छा, ये जो है वर्ल्ड गुजराती डे ये मनाया क्यों जाता है? अच्छा, एक है नर्मदा शंकर देव। कौन है? नर्मदा शंकर देव, इनको बोला जाता है वीर नर्मदा।
इनके बर्थ एनिवर्सरी पे ये मनाया जाता है वर्ल्ड गुजराती डे। अच्छा, ये इनका नाम इम्पोर्टेंट क्यों है? तो इनको गुजराती लैंग्वेज का जनक कहा जाता है, ठीक है। और ये जो गुजराती डे है, एक होता है ना प्रमोट करना गुजराती लैंग्वेज और जितने भी लिटरेचर और लैंग्वेज हैं, कल्चर है, उसको प्रमोट करने के लिए हर साल 24 अगस्त को ये वर्ल्ड गुजराती डे मनाया जाता है। अच्छा, इनका एक इम्पोर्टेंट किताब है, नाम बताया ना मैंने, नर्मदा शंकर देव, इनका एक इम्पोर्टेंट किताब है जय जय गरवी गुजरात। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गर, गरवी जय जय गरवी गुजरात, नर्मदा शंकर देव का किताब है। अच्छा, अगस्त महीने के जितने भी इम्पोर्टेंट डेट्स हैं उनको फिर से एक बार हम रिकॉल कर लेते हैं थॉरोली। स्टार्ट कीजिए। 1 अगस्त मुस्लिम महिला अधिकार दिवस, 3 अगस्त वर्ल्ड संस्कृत डे, 6 अगस्त हिरोशिमा दिवस, 7 अगस्त नेशनल हैंडलूम डे, 8 अगस्त भारत छोड़ो आंदोलन का 78वां वर्षगांठ, 10 अगस्त वर्ल्ड बायोफ्यूल डे, उसके बाद 12 अगस्त world youth day, world youth day 12 अगस्त, उसके बाद में नेशनल यूथ डे 12 जनवरी, 13 अगस्त वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे, उसके बाद आता है 20 अगस्त। तो 20 अगस्त को दो इंपॉर्टेंट बनाया जाता है डे दिवस, क्या तो सद्भावना दिवस है और भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस। 20 अगस्त को एक और इम्पोर्टेंट डे मनाया जाता है, तो वो क्या है, इंडियन मॉस्किटो डे। उसके बाद 21 अगस्त, 21 अगस्त को सीनियर सिटीजन्स डे मनाया जाता है और इंडियन डे ऑफ विक्टिम, जो टेररिस्ट यानी कि टेररिज्म से जो प्रभावित होते हैं उनके लिए मनाया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ विक्टिम्स। उसके बाद आया 23 अगस्त, 23 अगस्त को दास व्यापार और उन्मूलन की याद में अंतर्राष्ट्रीय दिवस और अर्थ ओवरशूट डे 2020 कल मनाया गया था, किस दिन, तो 22 अगस्त को। तो ऐसे थॉरोली आप क्वेश्चन को लिखिए और डेली जितने भी आते हैं तो मैं रिवाइज कराऊंगा, डेली कराता भी हूँ, तो अब तक तो आपको ये याद हो जाने चाहिए, क्योंकि इतने बार मैंने इनको बोल दिया है कि अब ये जुबान पे होना चाहिए सबके। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, U E E A championship 2020 खिताब किसने जीता है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन सी म्यूनिक, शॉर्ट में म्यूनिक है, पूरा नाम है एफ सी बायर्न म्यूनिख। ये यू ई ई ए का म्यूनिक ने है, एफ सी बायर्न म्यूनिख, इसने छठवीं बार ये यू ई ई ए चैंपियनशिप जीता है। अच्छा, यू ई ई ए इसके फुल फॉर्म क्या है? तो union of European football association, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो जर्मनी में है। अच्छा, ये जो है 2020 ये फुटबॉल का एक टूर्नामेंट है, तो ये कहाँ पे आयोजित हुआ था? तो वेन्यू पूछी जाएगी, तो पुर्तगाल की कैपिटल है लिस्बन, वहाँ पे है एक सिटी है स्टैडियो द लूज, लूज वहाँ पे इसका वेन्यू था। लालीगा ये भी फुटबॉल की एक क्लब है जर्मनी का, इसने रोहित शर्मा को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, हाल ही में सतपाल सिंह संतरी को किस देश के वित्त आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश।
सतपाल सिंह संतरी, इसको, इनको हिमाचल प्रदेश राज्य का वित्त आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो बात है हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? तो शिमला। इसके वर्तमान में सीएम कौन है? तो जयराम ठाकुर हैं। और गवर्नर कौन है? तो बंडारू, बंडारू दत्तात्रेय। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और पिन वैली नेशनल पार्क। अच्छा, पिन वैली नेशनल पार्क आया तो साइलेंट वैली आपके दिमाग में आना चाहिए, तो silent valley Kerala, Kerala. Kheerganga national park ये भी हिमाचल प्रदेश में ही है। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में हाल में घर में हंड्रेड परसेंट एल पी जी जो गैस है उसका कनेक्शन देने का लक्ष्य जो था हिमाचल प्रदेश ने कंप्लीट कर लिया है। ई पंचायत पुरस्कार 2020 जो जारी किया गया है उसमें इन्होंने ये अवार्ड जीता है, ई पंचायत पुरस्कार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हाल ही में Bengal lockdown unlock film festival में किस लघु फिल्म को अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी अभिलाष। अब है अंतिम क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन ऑफ द डे, भारत का सबसे लंबा नदी रोपवे किस राज्य में बना है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आप बताइए कमेंट में जाके, डिटेल बताइए, जितनी भी जानकारी है आपको पता है, या फिर सर्च कीजिए कहीं से तो आपके खुद के बन जाएंगे क्वेश्चन, जितनी भी जानकारी आप एसोसिएट कीजिएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही साथ इस वीडियो का आप जितने भी स्टडी रिलेटेड फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप हैं आप उधर शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching.